दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं bina power button को दबाए मोबाइल की स्क्रीन को ऑफ कैसे करते हैं, स्क्रीन को on kaise करते हैं। आप डबल टैप करेंगे तो आपकी मोबाइल की स्क्रीन लॉक हो जाएगी, बंद हो जाएगी। आप डबल टैप करेंगे तो screen on हो जाएगी, लेकिन अनलॉक नहीं होगी, आपको अनलॉक करना पड़ेगा। इस तरह से आप power button को दबाकर स्क्रीन को लॉक करते होंगे और power button दबाकर स्क्रीन को on करते होंगे। तो ये आप कर सकते हैं bina power button दबाए। इसके लिए आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद अगर आपको जो सेटिंग मैं बताऊंगा, अगर वो सेटिंग आपको नहीं मिलती है तो आपको यहाँ पर सर्च बार में सेटिंग का नाम लिखना है, तो आपको सेटिंग मिल जाएगी अगर आपके फोन में होगी तो। ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको एक सेटिंग मिलेगी home screen and lock screen, आपको ये सेटिंग को ओपन करना है। अब यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी double tap to lock, आपको ये सेटिंग को on करना है। अब ये सेटिंग on करने से क्या होगा, आप स्क्रीन पर डबल टैप करेंगे तो स्क्रीन बंद भी हो जाएगी और लॉक भी हो जाएगी। इसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी double tap to wake और turn off screen, आपको ये सेटिंग को on कर देना है। ये सेटिंग on करने के बाद क्या होगा, अगर आप स्क्रीन पर डबल टैप करेंगे तो स्क्रीन आपकी on हो जाएगी, सिर्फ on होगी, अनलॉक नहीं होगी। तो यहाँ पर हम बैक आते हैं। अब आप यहाँ पर देख लीजिए, डबल टैप मैं करता हूं स्क्रीन बंद हो गई, डबल टैप करता हूं screen on हो गई। अब यहां से इसे अनलॉक कर लेते हैं। इस तरह से आप power button को दबाए बिना अपने मोबाइल की स्क्रीन को on off कर सकते हैं। अगर आपके फोन में दोस्तों डबल टैप करने पर screen on नहीं हो रही है या लॉक नहीं हो रही है तो कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूं। आपको नोटिफिकेशन पैनल में एक सेटिंग मिलेगी लॉक स्क्रीन, आपको इसे on कर देना है। तो आप देखेंगे यहां पर स्क्रीन लॉक हो जाएगी, ऑफ भी हो जाएगी, यहां पर आप देख सकते हैं। अगर आपके फोन में ये वाली सेटिंग भी नहीं है तो आपको सेटिंग्स में आना है। इसके बाद आपको नीचे एक्सेसिबिलिटी सेटिंग में आना होगा। आपको आना है यहाँ पर एडिशनल सेटिंग में, यहाँ पर आपको सेटिंग मिलेगी एक्सेसिबिलिटी, आपको इसे ओपन करना है। यहाँ पर आपको सेटिंग मिलेगी एक्सेसिबिलिटी मेनू, आपको इसे ओपन करना है। यहाँ पर शॉर्टकट की सेटिंग है, आपको इसे on करना है। यहाँ पर अलाउ करना है। अलाउ करने के बाद ओके पर क्लिक करना है तो एक बटन आपके मोबाइल की स्क्रीन पर आ जाएगा जिसे आप कहीं पर भी सेट कर सकते हैं। अगर आपको स्क्रीन को बंद करना है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है इस बटन पर। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा लॉक स्क्रीन, आपको इस पर क्लिक करना है, स्क्रीन बंद हो जाएगी। डबल टैप करेंगे स्क्रीन on हो जाएगी। अगर आपको ये बटन यहाँ से हटाना है तो आपको बटन पर क्लिक करना है, एक्सेसिबिलिटी सेटिंग पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी मेनू पर क्लिक करना है। ये सेटिंग को बंद कर देना है तो बटन हट जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप डबल टैप करके स्क्रीन को बंद कर सकते हैं, डबल टैप करके स्क्रीन को on कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना।